आरा नगरनिगम छेत्र की डिप्टी मेर पत्याशी सलमा वेगम लगतार नगरनिगम छेत्र में जनसंपर का अभियान चला रही है उन्होंने आज कई महलों में जनसंपर का अभियान चला कर लोगों से मिलते हुए अपने पक्ष में मद्दान करने की अपेल की सल्मा बेगम ने कहा कि डोर टू डोर कैमपेणिंग कर रही हूँ इस दोरान लोग मेरे लिए तेरे शमर्थन में आ रहे हैं इसे से पता चलता है कि जनता इस बार मुझे जीत दिलाएगी डिप्टी मेर परत्याशी सल्मा बेगम ने आगे कहा कि जिस तरह से मैंने पुरू में वाड नंबर 25 में विकाश कारे किया है जिसकी बदोलत आज मेरे पती जाकिर जी निर्विरोध वाड पारशद 25 के पारशद निर्वाचित हुए उसी तरह मैं डिप्टी मेर बनकर जनता का विकाश करूँगे आरा सहर को स्वक्ष, सुंदर वज शौंदरिक करण के साथ भैमुक्त माहौल बनाओंगी जिन्दाबाद, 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 दुसरा कोई नहीं क्या लगता है कि इतिहास रहा है, इनके हस्बेंन कभी इतिहासरा है पचीस बरसों का चलिए तो मतताओं से यहां के मतताओं से जो कि आप लुक्सूस समझ कर वैसे पत्यासी कोड़ दीजे जो आपके दुख दर्द में काम आ सके सहर की समस्याओं का निदान दिला सके वह महिला पढ़ी लिखी है कि नहीं वह महिला आपकी भावनाओं को समझ सकती है कि नहीं जिस तरीके से मुझे विश्वास लोगों का मिल रहा है यह मेरे लिए भी बहुत बड़ी चुनोती है और मैं पूरे इमांदारी के साथ अपना काम करूंगी यह मेरा पूरे सहरवासि कि यकीन दिलाती हूँ चुनाव चिन में आपका करम संख्या 12 है कि अधार में कोई सहर महीं नहीं है और लगता है कि लातार नहीं निगम में भी करदते जमीन से जुड़े हैं और हम लोगों का समझ लिए कि आरा का विकास में अगर इन अगर इन चुनाव जितेंगे और ज स्वास के साथ को रहे हैं कि आरा का बहुत विकास होगा अपना नाम बता दे से मनोज सिंग कहा करहने वाले हैं यहां पच्छिम टोला मनोज परसाथ है जी और भवी सुड़ में मेर के चुछनाओं चीज़ बरिच देगी अभी टुटी मेर को तरब से यह चाहेंगे और भ जैसे इनकी सोच है उसे अल्ला इनको रखते क्या नाम असर का राश्कमार सानाम है वाड़ नमर दस का है